तेले वरीवन दिस विशाल मालविया हीर और अगेन वेलकम यू और तु नेविगेट गुरूफ ऑफ इंस्टेटिव दोस्तों यह जो आज का सेशन रहने वाला है मॉस्ट डिमांडेबल टॉपिक के उपर आज का वीडियो रहने वाला है क्योंकि बहुत सारे बच्चों के म इसे में आ रहे थे कि सर एक बेस्ट वीडियो बनाई एगी सिविल इंजिनेरिंग की कॉम्पेडिटिव एग्जाम की जितनी भी बुक्स हैं उनके उपर एक अच्छा सा वीडियो बनाई है क्योंकि बुक्स को लेकर हमें काफी ज़्यादा कन्फूजन की कौन सी बुक पर दें जब तक कि हमें उस बुक के बारे में कोई भी नौलेज ना हो तो दोस्तों बने रहे हैं एस पूरे वीडियो में मेरे साथ क्योंकि आज हम इन ही सारे टोपिक्स पे चर्चा करने वाले हैं दोस्तों यहीं मैं बात करूं सिविल इंजिनेरिंग में बुक्स की सो मैनली तीन प्रकार की यहां पर बुक चलती है पहली चलती है गुपता एंड गुपता सेकंड चलती है आरे स्खूर में थर्ड चलती है यूद कॉंपेडिशन टाइम आप दोस्तों वन बाई वन इन सारी बुक्स का रिवीउ करते हैं एंड डेटेल में समझते हैं कि कौनसी बु उन एक्जाम्स के लिए इन तीनों बुक को अच्छे से रिफर कर सकते हैं फिर में हम दोस्तों समझते हैं वन बाई वन इन बुक्स में कि इन बुक्स में एक्चल में क्या दे रखा है तो सबसे पहले यदि बात करें हम गुपता एंड गुपता की सो गुपता एंड एक्जाम की तयारी कर रहा हैं तो आपके पास गुपता और गुपता होना बहुत जरूरी है अब गुपता एंग्वेश की बुक है जो कि इंग्लिश में पूरी फ्रिंटेड है इस जो बुक के अंदर कोशन का लेवल है थोड़ा सा हाई लेवल की बुक है गेट के हैं और जितने भी जितने भी सब इंग्जीनियर की एक्जाम में आप इस बुक की हेलग्स से इसली दे सकते हैं इन सारी एक्जाम के लिए बूक बैस्ट रहे हैं आप गुपता एंग्वुपता के बास सेकंड्र मॉश्श इंपोर्टेंट बुक आती है तो दोस्तों वही ह दोस्तों यहां पर इसमें प्लस पॉइंट यह है कि जो भी आरेस खुर्मी का एक चेप्टर यहीं स्टार्ड होता है तो उसके नियुमेरिकल से पहले एक थियोरी का पुरा सेक्षन दिया हुआ है कि आप पहले थियोरी पढ़ लिजिए दें आप नियुमेरिकल से लगाईए कि हा पहले का ए है सेकेंड का भी है तिसरे का सी है और वहीं यदि आरेस खुर्मी की बात करें तो कोई सार्ल यहीं से पहले दौसरे तीन पेज की यहां पर थियोरी थिवह है आप उस थियोरी को अच्छे से पढ़ लीजिए उसके बाद आप जो भी हमारे क्वेशन वाला स बूक है इसमें हिंदी एंग्लिश में भी अच्छे से डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है यहीं किसे नीचे उसका इंग्लिश में भी वही कोशाद दिया हुआ कि सब इंजिनर की एक्जाम दे लिए उनके लिए बेनिफिशल बूक है तो वहीं यूथ कॉम्पेटिशन टाइम ने एक निस्कर्शन या फिर मैं कहूं निचोर निकाला एक फाइनल जो आउटकूर्ट या रिजल्ट जिसे हम कहते हैं वो निकाला तो इन्हों ने उसे दोनो इन्हों ने वहाँ पर दोनों लेंगवेज में इसका अच्छे से डिसक्रेप्शन दिया सो दोस्तोव यहां पर समझने की कोशिश करते हैं कि जो यूथ कॉंपेटिशन टाइम है इस ने इस बुक को दो लेंगवेज में प्रिंट क्यों किया आप दोस्तों यहां समझते है कि जितने भी सब इंजिनेर की exam होती है या फिर section इंजिनियर की exam होती है या फिर जितने भी junior engineer level की exam होती है, सारी एक diploma बेस exam होती है जहां पर डिप्लोमा holders भी apply करते हैं साथी साथ degree holders भी apply करते हैं, इन्होंने उसी चीज का एक benefit उठाया और दोनों ही लेंग्वेज में इस book को अच्छे से के एक ही book से diploma holders भी पढ़ सके और उसी book से degree holders भी पढ़ सके तो ये बुक्ता और अरे स्कूल में के बाद थर्ड जो important book है वो youth competition time है यदि आप सबसे पहले youth competition time को अच्छे से लगा लेते हैं तो आप जितनी भी रेलमर्स की exam होगे या फिदीमर्स की होगे जो भी state की किसी भी state की यदि मैं बात करूँ उनकी junior engineer level की जितनी भी exam से हैं या फिर सब engineer की exam है आप वो सारी exam इस book की help से क्रेक कर सकते हैं यदि आप जब youth competition time लगा लें तो उसके बाद आप आरे स्कूर में और दे गुप्ता पुप्रिकेशन की जो भी बुक है इन दोनों बुक को लगा सकते हैं वही दोस्तों यदि बात करें कि आप कीशी भी competitive exam की यदि तयारी कर रहे हैं तो आपके पास एक handbook होना बहुत जरूरी है जो कि या तो आपके पास made easy की handbook हो या फिर gk publication की अभी हाल फिलाल एक दो बार्शों के में ही निकली है वह वाली handbook होना आपके पास बहुत जरूरी है आशा करता हूं दोस्तों कि इस वीडियो की मदद से आपके जितने भी books से related जितने भी question थे जितने भी क्योरेश थी सारी solve हो चुकी होगी तो यदि वीडियो आपको अच्छा लगाओ तो वीडियो को लाइक करें चैनल को subscribe करें और साथ साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जब भी इस प्रकार की वीडियो आए तो उसका notification मिले आपको सबसे पहले